अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम अली है एंड welcome to Sunday के संडे Q&A सेशन जो कि पंद्रह दिन बाद अपलोड होता है। और अब से भाई हम लोगों ने आपको पहले भी बताया था कि हम लोग फेसबुक से कमेंट लिया करेंगे, इंस्टाग्राम पर बस हम लोग स्टोरी डाल देते हैं और फेसबुक का लिंक दे देते हैं। Please do follow us on Facebook अगर आप लोग चाहते हो कि हम लोग आपको मजीद एक्सपेंड करके कंटेंट दे तो फेसबुक के लिए आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा डिफरेंट कंटेंट तैयार होना शुरू हो जाएगा। और अगर आप ये फेसबुक पे वीडियो देख रहे हो तो भाई आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ ये है कि हम लोग top fan of the week YouTube channel पर अपने निकालते थे और दो top fan of the week होते थे, मतलब हर वीक का एक top fan of the week होता था और पंद्रह दिन बाद ये वीडियो बनती थी और दो अनाउंस करते थे। अब से ये होगा कि फेसबुक के ऊपर भी जो हमारी वीडियो ज़्यादा परफॉर्म करेगी, जिस पर ज़्यादा शेयर्स होंगे, कमेंट होंगे, दोस्तों को आप टैग करेंगे, उसमें आपके चांसेस होंगे top fan of the week बनने के लिए। तो एक top fan of the week हम लोग निकालेंगे फेसबुक वाली वीडियो से जो सबसे ज़्यादा परफॉर्म करेगी, और एक top fan of the week हम लोग निकालेंगे अपनी यूट्यूब चैनल से जिस पर जो वीडियो सबसे ज़्यादा परफॉर्म करेगी। और फेसबुक पे हाँ शेयर शो होते हैं कि भाई किसने ज़्यादा शेयर किए हैं और कितने शेयर किए हैं, तो उस चीज़ में ज़रा ना आप लोगों के सपोर्ट दिखानी है। और थैंक यू सो मच इस क्रिटिकल सिचुएशन में आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, ये आप लोगों का प्यार है। इंशाल्लाह आप लोगों का प्यार जो बन जितना बनता जाएगा उतना हमारा भी जिगरा बड़ा होता जाएगा। और उसी तरीके से हम लोग आपको जो है ना, आप मोबाइल फ़ोन के रिव्यूज़ या गैजेट के रिव्यूज़ जो है ना वो आपको मैक्सिमम नंबर्स ऑफ रिव्यूज़ जो है वो आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। तो आपको ज़्यादा बोर नहीं करता, डायरेक्टली बात करते हैं top fan of the week. पहले यूट्यूब से जो top fan of the week निकले हैं वो हैं नजीफ कुंडी, जिनकी इस तरह से आईडी है और उनकी प्रोफाइल पिक्चर भी लगी हुई है। कांग्रेट्स ब्रो, आपने कॉन्टैक्ट करना है mastech community at the rate of Gmail dot com. और अपने अगले विनर की बात करते हैं, ये फेसबुक से हैं, इनका नाम है मुश्ताक खान, इनकी इस तरह से आईडी है और फेसबुक पर आईडी ओरिजिनल होती है भाई, जो प्रोफाइल पिक्चर होती है, तो वेरीफाई करना भी ज़रा आसान हो जाता है। तो आप लोगों को भी मुबारक हो, आपको भी मुबारक हो मुश्ताक खान, कांग्रेट्स, आप भी हैं हमारे top fan of the week. आपने भी कॉन्टैक्ट करना है mastech community at the rate of Gmail dot com, आपका सरप्राइज गिव अवे आपको मिल जाएगा। तो बात करते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस की और बात करते हैं कि जो आप लोगों ने हमें फेसबुक पर जो क्वेश्चन किए थे वो कौन कौन से हैं। सबसे पहला क्वेश्चन काशिफ अली पूछते हैं, best phone under 40 K to 50 K, kit processor, RAM, display, storage, in display fingerprint sensor and battery charging होनी चाहिए फास्ट। बट इस रेंज के अंदर जितने भी बैटरी साइज है ना वो आपको छोटे मिलेंगे। अब मैं पांच फोन बता देता हूं, one plus seventy, one Pixel four XL, Moto Edge twenty twenty one, Moto Edge twenty twenty one specially for gamers, जिसके साथ बैटरी बड़ी है और साथ आपको जो स्क्रीन है one forty four hertz I P S panel मिलती है, वो अच्छा फोन है। बट इन डिस्प्ले आपको सेवेंटी में मिलता है, वन प्लस सेवेंटी में मिलता है। और इसी तरीके से इस पैसों में एल जी का वेलवेट भी आता है, प्रीमियम फोन है, बट येस स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव है तो गेमिंग उस तरह की नहीं मिलेगी, बट आप इसको इसलिए चूज कर सकते हो कि आपको ऑलमोस्ट सैमसंग नोट टेन वाली जो है ना वो वाइब आती है और उससे स्लिम फोन है। और एक फ़ोन और मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ, वो इस रेंज के अंदर सोनी का आता है, आ, सोनी का मार्क टू करके कोई मॉडल है जो कि पचास हज़ार के अराउंड है, या एल जी वी सिक्सटी भी आप कंसीडर कर सकते हो अगर आपको नॉन पी टी ए बाय करना है। तो ये पांच फ़ोन है जिनके अंदर आपको ये सारी चीज़ें बेटर मिल जाएंगी। और अनफॉर्चुनेट इस रेंज के अंदर जो पाकिस्तान के लोकल पीटी अप्रूवल वाले डुअल सिम वाले फ़ोन है ना वो काफ़ी महंगे हो गए। मतलब आज से छः महीने पहले वो पैंतीस हज़ार के थे जो अब पैंतालीस हज़ार के हो गए, और जो पैंतालीस चालीस से पैंतालीस हज़ार में मिल रहे थे वो अब आपको पचपन हज़ार रुपये की रेंज में मिलते हैं। तो उनकी आगे चल के बात करते हैं। बहरहाल ये पांच ऐसे फ़ोन हैं जो kit फ़ोन हैं जो आप कंसीडर कर सकते हो इस प्राइस ब्रैकेट में। अपने अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर नूर काजिम हमसे पूछते हैं, sir is there any phone who Have best camera than iPhone 12 in under 70k to 80k? Vivo X sixty Pro, Vivo X seventy Pro, OnePlus eight भी ठीक है, क्योंकि जो आईफोन 12 है उसमें टेलीफोटो लेंस नहीं है। और एक बात याद रखिएगा कि आईफोन 12 विदाउट पीटीए आपको मिलता है एक लाख से एक लाख दस हज़ार रुपये की रेंज में। अब उसमें सिम नहीं चलेगी और इस रेंज के अंदर बहुत सारे फ़ोन आपको ऑफिशियल पीटीए अप्रूव के साथ मिल जाते हैं, जिनके अंदर सिम्स भी चलेंगी, डाटा भी चलेगा, सभी कुछ चलेगा। तो प्राइस ज़रा सा अनजस्टिफाई हो जाएगा, लेकिन आपने कंपैरिजन मांगा है तो मैंने आपको बता दिया कि वीवो एक्स सिक्सटी प्रो ले सकते हैं, उसमें टेलीफोटो लेंस है, गिम्बल कैमरा है। वीडियोज़ में मुझे लगता है कि कोई ज़्यादा कंपीट नहीं कर पाएगा, क्योंकि आईफोन की वीडियोज़ ज़्यादा बेटर होती हैं। आईफोन अच्छे तरीके से फ्रेम को ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन को जो है वो प्रोवाइड करता है। बहरहाल अगर आप इस रेंज के अंदर वन प्लस एट भी देखते हो, वन प्लस नाइन are भी देखते हो, वो भी एक अच्छी चॉइस है। और इसी तरीके से आपको शाओमी का एम आई टेन भी मिल जाता है इस प्राइस सेगमेंट में, वो भी एक अच्छी चीज़ है। एम आई इलेवन भी आपको अस्सी पचासी हज़ार में मिल जाता है, वो भी एक अच्छी चीज़ है, उसको ले सकते हो। या थोड़े से पैसे डाल के वन प्लस नाइन प्रो की तरफ भी आप जा सकते हो। अपने अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो मोहम्मद हम्माद खोखर पूछते हैं, expected release date of Realme 10 and its price. Realme 10 will be launch around कुछ फरवरी एंड या मार्च स्टार्टिंग में नजर होता वो आ रहा है। और realme 9 की अगर आप प्राइस देखते हो ना तो आपको साठ से पैंसठ हज़ार रुपए की रेंज में मिल रहा है। और ऑलमोस्ट realme 10 भी अगर आता है फोर जी वाला तो आपको इसी प्राइस सेगमेंट में मिलेगा, इससे नीचे तो आने वाला नहीं है। वहीं पर अगला क्वेश्चन उसामा कमाल पूछते हैं, और ये पिछले आठ महीने से Redmi Note 10 Pro के बारे में क्वेश्चन पूछते हैं, तो आज इनका क्वेश्चन हमने ले लिया है। नॉर्मली पहले भी आंसर करते रहे हैं, लेकिन ये अभी पिछले कुछ चार पांच सेशन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई क्या ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में Redmi Note 10 Pro still king है और नॉट? क्या Redmi Note 10 Pro को बीट करेगा? क्या Redmi Note 12 Pro Redmi Note 10 Pro को बीट करेगा कैमरा डिपार्टमेंट और अदर स्पेसिफिकेशन? एक और साथ सवाल ये था कि Redmi Note 10 Pro को क्या आज भी लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए साठ बासठ हज़ार रुपये की रेंज में, वर्थ it है कि नहीं? बॉक्स पैक अव्वल तो मुझे नहीं लगता कि बॉक्स पैक कहीं पर सही तरीके से अवेलेबल होगा, क्योंकि पिछले आठ महीने से तो स्टॉक ही नहीं आ रहा पाकिस्तान में, छः या आठ महीने से। बट अगर Redmi Note 10 Pro use की बात करता हूँ तो पचास से साठ हज़ार रुपये के इन बिटवीन कहीं पर मार्केट में डिमांड किया जा रहा है। मेरी नज़र में इससे बेटर ये है कि वन प्लस एट ले लें, एल जी वी सिक्सटी ले लें, वन प्लस एट टी ले लें, मोटो एज प्लस ले लें, वो ज़्यादा बेटर हैं। हाँ, चालीस हज़ार रुपये जो प्राइस सेगमेंट होता था तब मैं ये कहता था चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये में कि येस, हाँ पचास हज़ार रुपये में भी बॉक्स पैक आता था कि yes Redmi Note 10 Pro still king था, बट है नहीं। ये मैं आपको पहले क्लियर कर दूं कि Redmi Note 10 Pro से बहुत अच्छी अच्छी चॉइसेस अवेलेबल हैं मार्केट में, जो कि आपको कंसिडर करने चाहिए, मैंने बता दी हैं। और उसके अलावा Redmi Note 12 Pro 5G जो होगा वो बेटर होगा Redmi Note 10 Pro से डिस्प्ले में भी, क्योंकि एक ओलेड पैनल कर दिया। उसके अलावा कैमरा जो मैंने अभी तक एक्सपीरियंस किया Redmi Note 12 Pro का, वो भी मुझे जो है वो ज़्यादा बेटर मिला है as compare to Redmi Note 10 Pro। तो yes, Redmi Note 10 Pro king था बट है नहीं, ये आपको समझने की ज़रूरत है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो सी एन सी एन पूछते हैं, use mobile under forty K for gaming, यूज़ मोबाइल में यार पोको एक्स थ्री मिलता है, मतलब पोको की सीरीज़ में डेड इश्यूज बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और आप लोग भी कमेंट करते हैं कि भाई आप क्यों नहीं कंपनी को कहते, तो भाई मुझे लगता है कि आ, <laughs> मैं बार बार आपको रियलाइज़ नहीं करवाना चाहता इस बात को। आपका जो फीडबैक होता है ना वो मैं डायरेक्टली स्क्रीनशॉट के साथ भी भेजता हूँ और अपनी भी बात आगे पहुँचाता हूँ। आ, इसी वजह से पोको की कोई डिवाइसेस मार्केट में नहीं आ रही और वो क्लेम भी आपको करके दे रहे हैं चंद पैसों में, मतलब हो रहा है सारा सिलसिला, वो मुझे कहते हैं कि हम क्लेम करके दे रहे हैं। इवन दो फ़ोन मैंने भी क्लेम करवाए हैं, बट ये इश्यूज आ रहे हैं। तो I think आपको पोको की डिवाइस लेनी ही नहीं चाहिए। अव्वल तो माइंड में ये रखें क्योंकि कंसिस्टेंट नहीं है, डेड इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं, बैटरीज इशू बहुत ज़्यादा हैं, फिर उसके बाद कंपनी क्लेम नहीं करती, पैसे बहुत ज़्यादा चार्ज करती हैं। तो आ, मेरे ख्याल में पोको की डिवाइस फिलहाल मत लें जब तक मसले जो है ना वो हल नहीं होते। उसके अलावा अगर फोर्टी के से नीचे आते हैं गेमिंग फ़ोन के अंदर तो आपको kit फ़ोन ही मिलेंगे। जैसा कि एल जी का जी एट एक्स थिंग था, थोड़े से पैसे डालते हैं तो मोटो एज ट्वेंटी ट्वेंटी वन मिल जाता है पैंतालीस हज़ार के अराउंड। और इसी तरीके से एक्सपीरिया का फाइव फ़ोन है, वो अच्छा फ़ोन है, बट मुझे एक्सपीरिया या एक्वस के फ़ोन्स के अंदर बैटरी इश्यूज बहुत ज़्यादा मिले हैं, ये बेयर करने पड़ेंगे। एक प्रॉपर गेमिंग फ़ोन की अगर आप बात करते हैं तो थोड़े से पैसे डाल के मेरे ख्याल में आपको जो है ना वो वन प्लस सेवेंटी या आपको मोटो एज ट्वेंटी ट्वेंटी वन पर इन्वेस्ट करना चाहिए। ओके जी, अली उस्मान पूछते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आ, कोई यूज़ फ़ोन रिकमेंड कर दें, sixty five K to seventy K हो, आठ से बारह जी बी रैम हो, स्नैपड्रैगन अच्छा हो नॉर्मल यूज़ के लिए, और कभी थोड़ी बहुत पबजी भी। हाँ, बहुत सारे फ़ोन है, वन प्लस एट टी है, one plus nine eight G B one two eight G B मिल जाता है, dual SIM global, one plus eight dual SIM global पैंसठ से सत्तर हज़ार रुपये की रेंज में आज मार्केट में मिल रहा है। kit फ़ोन की भी प्राइसेस ज़्यादा हो गई ना भाई, डॉलर ज़्यादा हो गया, महंगाई थोड़ी ज़्यादा हो गई, ये भी मामला आपके पाकिस्तान में जो है चल रहे हैं, हमारे पाकिस्तान में चल रहे हैं, ये इश्यूज़ हैं, आप इनको कंसीडर कर सकते हो। और अगर आप लोकल फ़ोन्स की बात करते हो तो आपको एम आई टेन टी साठ हज़ार रुपये के अराउंड मिलता है, गेमिंग अच्छी है, कैमरा भी ठीक है, डिसेंट है कैमरा। बट अगर कैमरा वन प्लस के देखते हो तो वन प्लस के कैमरा ज़्यादा बेटर हैं, इसी तरीके से पिक्सल के कैमराज बहुत बेटर हैं। फिर उसके बाद आ, जो है आप सैमसंग के भी कुछ फ़ोन फ्लैगशिप आजकल patch C P I D patch मिल रहे होते हैं, बट I think उनसे ज़्यादा बेटर है कि आप वन प्लस पे इन्वेस्ट कर लो। वन प्लस का पैच करवाना भी सस्ता है और उसके अलावा वन प्लस की अपडेट्स भी आजकल आ रही हैं प्रॉपरली। इवन oneplus nine और नाइन प्रो भी एंड्रॉइड थर्टीन पर आ चुके हैं। आ, तो मेरे ख्याल में आपको इन पे इन्वेस्ट कर लेना चाहिए वन प्लस के फ़ोन पर as compare to other phones. और हाँ, इस रेंज के अंदर आपको जो है ना वो आठ जी बी बारह जी बी वेरिएंट के साथ जो है ना वो आपको नाइन are भी मिल जाता है। लेकिन अगर आप स्टिल लोकल पे रहना चाहते हो तो लोकल के अंदर आपको realme G T master edition साठ से पैंसठ हज़ार रुपया, realme 9 pro plus साठ हज़ार रुपया, और इसी तरीके से आपको शाओमी का एम आई टेन टी मिल जाता है। और यही अगर आप थोड़े से पैसे और डालते हो तो आपको वीवो वी ट्वेंटी थ्री भी मिल जाता है पैंसठ से सत्तर हज़ार रुपये में, जो कि I think बेहतर है रैम और रोम और कैमरा के हिसाब से अगर आप लोकल पीटी अप्रूवल वाला फ़ोन लेना चाहते हो। इब्राहिम हारून कहते हैं अस्सलाम वालेकुम अली भाई। वालेकुम अस्सलाम।
क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। Vivo X eighty worth it है वन फिफ्टी के में बॉक्स पैक या कोई और best choice for gaming and camera या वेट कर लिया जाए? मेरे पास इलेवन टी है अपग्रेड करना। देखो भाई Vivo X eighty no doubt अब बेटर फ़ोन एक्स सीरीज का अगर एक्स सिक्सटी के बाद सेवेंटी प्रो मुझे इतना इंप्रेसिव नहीं लगा था एक्स सिक्सटी प्रो के बाद but X eighty is a very impressive device. Performance बहुत अच्छी है जो मैंने देखी है डायमेंसिटी नाइन थाउजेंड वाला जो हार्डवेयर है। कैमरा ठीक है, बहुत ज़्यादा ब्राइटर टोन, मतलब बहुत ज़्यादा कूल वाइब की तरफ रखता है, बट पोर्ट्रेट्स अच्छे कैप्चर करता है। अगर तो आप लोकल पाकिस्तान के अंदर कोई बॉक्स पैक फ़ोन सर्च कर रहे हो 150 के की रेंज के अंदर, तो अनफॉर्चुनेट सिर्फ और सिर्फ vivo x80 ही चॉइस है। लेकिन एक, एक और मॉडल है, इससे बेहतर चॉइस हो सकती है, बट वो आपको एक लाख अस्सी हज़ार रुपया या नब्बे हज़ार रुपये में जाके पड़ता है। वो है वन प्लस का 10 प्रो। ये चाइनीज रीजन वाले फ़ोन होते हैं, इनको ग्लोबल रोम में कन्वर्ट किया जाता है। इनका टैक्स अठतीस हज़ार चालीस हज़ार रुपये बनता है। आप इस फोन के ऊपर भी इन्वेस्ट कर सकते हो। बॉक्स पैक ये भी आपको एक लाख अड़तालीस पैंतालीस हज़ार पचास हज़ार डिफरेंट प्राइस है, जब डॉलर ऊपर नीचे हो रहा होता है उस रेंज के अंदर मिलता है। इसके ऊपर आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ये फोन मुझे लगता है कि vivo x80 Pro से ज़्यादा बेटर है। स्नैपड्रैगन एट जेन वन मिलता है, एटी वॉट फास्ट चार्जिंग, मतलब सारी चीज़ें आपको इसमें मिल रही होती हैं। तो I think one plus ten pro को एक दफ़ा देख लेना। एम आई इलेवन टी से अगर आप इन दोनों पे अपग्रेड करोगे तो आपको एक बड़ा अपग्रेड नजर आएगा, वर्थ it होगा। उसके अलावा अगर बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की, तो काशिफ अमान कहते हैं यूट्यूबर बनने के लिए सीरियस होने की ज़रूरत है या पार्ट टाइम भी काम चल सकता है? अ, मतलब आपके पूछने का जो वजह है वो ठीक है, लेकिन I think आप, आपने जो लिखा है वो थोड़ा सा कंफ्यूज होकर लिखा है। देखो भाई, किसी भी काम में जब आप सीरियस नहीं होगे तो उस काम को तो कर ही नहीं सकोगे। शुगल मेला लगाने वाला टाइम गुजर गया। वो पहला ज़माना होता था कि एक अब्बा जान कमाते थे और छः या सात या आठ या पाँच या तीन बच्चे खाते थे। अब तो आपको काम करना पड़ेगा और सीरियस होके करना पड़ेगा, चाहे वो यूट्यूब पे करो, चाहे वो फ्रीलांसिंग करते हो या वो आप अमेजोन पे काम करते हो। जब तक सीरियस नहीं होगे तो उससे रिटर्न नहीं आएगा। और आजकल इंसानी नेचर के अंदर सबसे बड़ा रिटर्न है पैसा कमाना, because ये एक ऐसी ज़रूरत बन चुकी है कि इसके बगैर ज़िंदगी नहीं है। और अनफॉर्चुनेट वो जो प्यार मोहब्बत हमें सन 2000 पहले, सन 2000 से पहले मिलता था, 2005 से पहले मिलता था, माएँ बहनें बच्चे कज़न सब जो होता था, अब वो सिर्फ और सिर्फ एक दिखावा बन के रह गया। भाई आपके लिए वो सीरियस हैं कि आप काम करोगे तो आपको वो सीरियस लेंगे। तो आपको कोई भी काम करना है तो सीरियस होना बहुत ज़रूरी होगा, चाहे वो यूट्यूब पे करते हो। और हाँ, यूट्यूब पे करते हो तो ये यूट्यूब एक टाइम में आके फुल टाइम ड्यूटी हो जाती है, जैसा कि आजकल मैं दे रहा हूँ। यहाँ भी फुल टाइम ड्यूटी दे रहा हूँ, अपने बिजनेस में भी फुल टाइम ड्यूटी दे रहा हूँ, बच्चों के साथ भी फुल टाइम ड्यूटी दे रहा हूँ। मतलब मुझे सब चीज़ों में सीरियस होना पड़ता है। तो seriousness is a necessary thing in your life. जब तक आप सीरियस नहीं होगे तब तक आप लाइफ में कामयाब नहीं होगे। फहद मुगल, अली भाई सेवेंटी के में best phone Realme 9 Pro Plus या फिर यूज में कोई फ्लैगशिप मोबाइल ले लेना चाहिए? I think सत्तर के में तो नाइन प्रो प्लस से बेटर है कि one plus eight, one plus nine, oneplus 9 pro, Sorry oneplus nine R मिलता है इस रेंज के अंदर। आप उसके ऊपर चले जाओ तो वो ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हैं comparatively Realme 9 Pro Plus. But डब्बा पैक लेना है तो आपके पास choice Realme 9 Pro Plus और realme Z T Master Edition ही है। इसके अलावा कोई फ़ोन नहीं है जो कि पचहत्तर हज़ार रुपये में इजीली मिल जाते हैं। उसके अलावा आप किसी पे भी इन्वेस्ट मत करो। Oppo F twenty one Pro five G है, not a good phone. अब Vivo V twenty three E, Vivo V twenty five E भी महंगा कर दिया दस हज़ार, मुझे नहीं लगता कि उतने पैसों में ये वर्थ इट है। और ये मैं कैमरा पे कह रहा हूँ भाई, फिर आप लोग कहते हो कि यार आपने तो बात ही नहीं की। <laughs> मैं बात करता होता हूँ हमेशा। अगला क्वेश्चन इरशाद हब कहते हैं, oneplus 9 pro या Samsung S twenty two ultra camera और डिज़ाइन के लिए एक दफ़ा मोबाइल लूँ फिर सेल नहीं करता, 2016 से एस सेवन एच चला रहा हूँ। भाई अगर आप एस सेवन एच से Realme oneplus 9 pro पे आओगे ना, मेजर डिफरेंस, क्योंकि आजकल <laughs> मैं भी टेस्ट आउट कर रहा हूँ, मैं भी 9 Pro Plus को ही टेस्ट आउट कर रहा हूँ, पैच वाला। मैं देखना चाहता हूँ कि क्या मसले आते हैं क्या नहीं। एक डिटेल रिव्यू इसी वीक में आएगा, क्योंकि मुझे पाँच दिन हो गए हैं, क्योंकि बड़ा फ़ोन है ना तो इसका थोड़ा सा ओपिनियन बनाने के लिए टाइम चाहिए होता है, और आजकल टाइम बहुत है हमारे पास क्योंकि नई डिवाइसेस तो आ नहीं रही, तो मैं ज़्यादा टेस्ट आउट कर रहा हूँ। बट सीरियसली मैं एस ट्वेंटी अल्ट्रा में थोड़े बहुत फोकसिंग के इशू हैं, कैमरा बड़ा है, कैमरा बम बड़ा है, कैमरा पोर्ट्रेट में फोकस नहीं करता, बैटरी टाइमिंग अच्छी नहीं है, इस प्राइस सेगमेंट में रूटेड फ़ोन मिलता है, ऑफिशियल पीटीए लोगे तो आपको जाके कहीं पर एक साठ में पड़ेगा, रूटेड फ़ोन के साथ बहुत सारे इश्यूज आते हैं। तो मेरे ख्याल में आप oneplus 9 pro की तरफ चले जाओ, अब एंड्रॉयड 13 की भी अपग्रेड अपडेट आ गई है पैच के साथ, तो वो ज़्यादा बेटर है as compare to S twenty ultra, और एक बहुत बड़ा आपको नोटिसेबल डिफरेंस मिलेगा from S seven H to oneplus 9 pro. Okay जी, फैज़ान भट्टी कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, 2023 में अंडर 55 के वीवो ओप्पो का best camera phone in used. In used देखो Vivo Oppo mid range segment के ब्रांड है, मतलब इनके जो हाई लेवल डिवाइसेस हैं, ओप्पो की तो पिछले दो साल से high level devices Reno series तक की नहीं आ रही, uh, दूसरी तो बात की बात है। बट वीवो ने अपनी एक्स सीरीज को बहुत ज़्यादा इंप्रूव किया है। वीवो की एक्स सीरीज के अंदर आपको प्रॉपर कैमरा वगैरह मिलते हैं, बट इतने पैसों में तो एक्स सीरीज मिलनी नहीं है। इतने पैसों में ज़्यादा तो आपको वीवो का V twenty one, V twenty one E type के फ़ोन पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये की रेंज में मिल रहे हैं, और उससे ऊपर Vivo V twenty three E मिल रहा है, जिनको मैं एक प्रॉपर कैमरा फ़ोन नहीं कहता, एक डिसेंट कैमरा फ़ोन कहता हूँ। Vivo V twenty three E को नहीं कहता, वीवो वी ट्वेंटी वन का भी कैमरा बेटर है, ट्वेंटी वन ई का भी बेटर है, इवन we twenty का भी बेटर है वीवो वी ट्वेंटी थ्री ई से। और ओप्पो का रेनो सिक्स इस रेंज के अंदर मिलता है या रेनो फाइव मिलता है, दोनों में से कोई भी ले लो, सेम स्पेसिफिकेशन है। इसके अलावा आपके पास कोई चॉइस दोनों में से नहीं बचती, और इसके अलावा आप ओप्पो और वीवो की डिवाइस के ऊपर इन्वेस्ट भी मत करना अगर आपके यही ब्रांड लेने हैं तो। ओके जी, चौधरी मोहम्मद नईम कहते हैं अली भाई Realme 10 Pro Plus Pakistan में कब आएगा, प्राइस बता दें, Realme 9 Pro Plus buy करना है हाँ, करें या 10 Pro Plus का वेट करें। देखो भाई Realme 10 Pro Plus में सिर्फ डिस्प्ले के पैसे हैं और कुछ भी नहीं है, और मुझे लगता है कि वही जो Realme 10 Pro Plus है ना, उसी तरह का मॉडल Oppo Reno 8T भी शायद हो जाए कर्व स्क्रीन के साथ, तो वो भी अभी थोड़े दिनों में आ जाएगा, पता लग जाएगा, फरवरी में आ ही जाएगा।
आ, मेरे ख्याल में realme 10 Pro Plus कहीं पर जाके मार्च अप्रैल के अंदर लॉन्च होगा पाकिस्तान की मार्केट में, अगर हुआ तो, आ, हालात अच्छे हो गए तो। अदरवाइज आप realme 9 Pro Plus ले लो, फॉर ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन आप ले सकते हो। ग्रीन कलर मेरा मोस्ट फेवरेट है, just for optical image stabilization, वरना 90 हर्ट्ज है, थोड़ा सा ये इशू है। डिस्प्ले के लिए वेट कर सकते हो तो रेनो 8T और realme 10 Pro Plus का आप वेट कर लेना। प्राइस अगर इनकी आती है तो अस्सी हज़ार से अबव होगी, ये माइंड में रखना, अस्सी हज़ार से एक लाख रुपए तक की होने वाली है। ओके जी, अब्दुल्ला उस्मान कहते हैं अली भाई क्या वैल्यू फॉर, क्या आप Value For Money devices का एरा ख़त्म हो चुका है, आपकी इस बारे में क्या ओपिनियन है? देखो भाई, मैं दो तरह के ओपिनियन रखता हूँ। एक तो वो जो सिर्फ as a box pack tech reviewer होता है ना, उसके लिए तो बिल्कुल ये एरा ख़त्म हो गया, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेट, फिर ये पाकिस्तान में नहीं है, ये देखो पाकिस्तान में कुछ ज़्यादा नज़र आ रही है, पूरी दुनिया में महंगाई बहुत ज़्यादा है, सबको समझने की ज़रूरत है। वो ढाई तीन सौ चार सौ डॉलर वाली डिवाइस जो है वो पाँच सौ डॉलर में वैसे भी हुई हुई है पूरी दुनिया में, चिपसेट शॉर्टेज, कोविड और सप्लाई चेन इश्यूज आहिस्ता आहिस्ता सॉल्व हो रहे हैं। बट मुझे ये लगता है कि चाइनीज़ ब्रांड ने बाकी सारी दुनिया के ब्रांड्स को मोहताज कर दिया, सबको बंद करा के जब से सारी इंडस्ट्री अपने पास खींची है तब से उन्होंने प्राइस बढ़ा दी है, लेकिन यूआई पे वो तवज्जो नहीं दे रहे, प्रोडक्टिविटी पे वो उतनी तवज्जो नहीं दे रहे। और इसका बहुत बड़ा उनको एक आ, कल को कोई और इंडस्ट्री बनती है ना तो बहुत बड़ा इशू फील होने वाला होगा। जैसा कि अभी हम लोग सुनते हैं कि अभी एप्पल जो है इंडिया में अपना प्रोडक्शन स्टार्ट कर चुका है और बाकायदा जो है ना उसको चाइना के बराबर खड़े करने की कोशिश कर रहा है, तो ये प्रॉब्लम्स आके चाइना को भी फेस करनी पड़ेंगी। तो बॉक्स पैक डिवाइस पाकिस्तान में नहीं है। पाकिस्तान में अभी मेरे ख्याल में कोई भी फ़ोन ऐसा नहीं है जिसको मैं Value For Money बोलूँ बॉक्स पैक, और आने वाले तीन चार महीने में भी नज़र नहीं आता value for money. Box pack devices ज़रूर आएंगी, बट वो जो Value For Money वाला टैग है ना, आपने मेंटली आप प्रिपेयर ये रहना है कि आज से छः आठ नौ माह पहले जो डिवाइस साठ हज़ार की थी वो अब अस्सी पचासी हज़ार रुपये में आएगी, जो डिवाइस चालीस हज़ार की थी वो अब पचास साठ हज़ार रुपये तक चली जाएगी। तो यही वैल्यूज़ आपको मिलेंगी, क्योंकि आप ये भी देख लें कि ना आटा कहाँ पर आ गया है, रोटी कहाँ पर चली गई है, दालें कहाँ पर चली गई हैं, घी कहाँ पर चला गया है। तो जब सारी चीज़ें महंगी हो रही हैं तो ऑलमोस्ट गाड़ियाँ कहाँ चली गई हैं, तो मोबाइल फ़ोन भी तो महंगा होगा ना भाई। मोबाइल फ़ोन वाले ऐसा तो नहीं है कि वो हमारे चचा के बेटे हैं जिन्होंने सस्ते ही फ़ोन देने हैं। तो मेरे ख्याल में Value For Money device अगर ढूंढनी है तो अगले तीन चार महीने आपको यूज़ फ़ोन कंसीडर करने पड़ेंगे, जिनके ऊपर मैं आजकल कंटेंट दे रहा हूँ। और मुझे पता है कि पाकिस्तानी मार्केट की ज़रूरत है, मैं जान के कंटेंट नहीं दे रहा। जब कोई अच्छी चीज़ आएगी ना किसी बॉक्स पैक में तो भाई मैं अच्छी चीज़ के साथ खड़ा हूँ। लेकिन क्या मैं इन्फिनिक्स जीरो ट्वेंटी को सत्तर हज़ार रुपये का बेचूँ? मैं आपको कहूँ ले, कभी भी नहीं कहूँगा। मैं पचपन हज़ार रुपये में भी नहीं कहता था। क्या मैं इन्फिनिक्स का note twelve V V I P आपको बोलूँ कि सत्तर हज़ार रुपये में, अस्सी हज़ार रुपये में लो? टेक्नो के मैं नाइनटीन प्रो बोलूँ कि भाई मैं आप पचास हज़ार से ऊपर लो, मतलब साठ हज़ार रुपये से ऊपर लो, कभी भी नहीं कहूँगा, क्योंकि लॉजिकली चलना है ना। अब उस पैसों में बहुत सारी ऑप्शंस मिलती हैं। और ब्रांड्स को भी ये सजेशन है कि भाई आईफोन के kit फ़ोन से लड़ना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा आगे फ्यूचर में चल के। और जैसे जैसे आईफोन के kit फ़ोन, क्योंकि आईफोन बाय करने से पहले मेंटली प्रिपेयर होता है यूज़र कि मुझे नॉन पीटीए लेना है, मैं पीटीए को टैक्स नहीं पे करना चाहता, मैं एक एक्स्ट्रा फ़ोन ले लूँगा, हॉटस्पॉट चला लूँगा, डिवाइस ले लूँगा, स्क्रीन मिररिंग के थ्रू बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं आईफोन में, लोग यूटिलिटी कर रहे हैं, यूटिलाइज कर रहे हैं। तो इसी से ब्रांड्स को भी लड़ना पड़ेगा और आगे चल के बहुत प्रॉब्लम होगी ब्रांड्स को ये जो value for money price segment में एडजस्ट होने के लिए। और ऐसा ऐसा अगर यूज़र को रियलाइज़ हो गया ना कि यूज़ फ़ोन वैल्यू देता है तो मुझे लगता है कि बहुत सारे जो ऑफलाइन मार्केट वाले शॉपकीपर्स हैं, ये भी यूज़ फ़ोन पर स्विच हो जाएंगे। ऑलरेडी हो भी गए हैं। यूज़ फ़ोन की ट्रांजेक्शन में उनको प्रॉफिट ज़्यादा होता है, बॉक्स पैक में प्रॉफिट कम होता है। बट यूज़र एंड पे मैं ये समझता हूँ कि कंपनीज को सोचना चाहिए कि बिजनेस को कैसे जनरेट करना है, और यूज़र एंड भी स्मार्ट हो जाता होता जा रहा है, वो अपने पैसों के हिसाब से चीज़ लेता है। वो सैमसंग वाली चीज़ नहीं है कि ए थर्टी थ्री अस्सी बयासी हज़ार रुपये में कौन बेवकूफ़ लेता होगा। मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, खैर चीज़ें जो हैं वो समझ आनी होनी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल में ना वो जो बॉक्स पैक वाला एरा है ना Value For Money वाला, वो ख़त्म हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन हमसे पूछते हैं प्रीशियस मुगल किंग, अस्सलाम वालेकुम अली भाई, अ, कोई अच्छी पबजी के हैंड फ्री, पबजी के गेमिंग के लिए हैंड फ्री बता दें जो कि एक हज़ार रुपये में आती हो। अ, महंगाई है भाई, थोड़े से पैसे और मिला लेना। रोनिन की R zero zero seven, R nineteen, ये हैंड फ्रीज बहुत अच्छी थी पबजी के लिए जो मैंने एक्सपीरियंस की हैं। ऑडियोनिक के हैंड फ्रीज पबजी के लिए मुझे नहीं अच्छी लगी, मुझे मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है, मैं पहले आपको क्लियर कर दूँ। और आपको रॉनिन की ही हैंड फ्री are nineteen आई या आर सेवनटीन मिल जाए तो भाई सोने पे सुहागा, सबसे अच्छा साउंड देती है, उसको आप कंसीडर कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है, क्रिस्टल क्वीन पूछती हैं Vivo V twenty three five G ninety five K में बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अब तो वीवो वी ट्वेंटी फाइव आ गया और वो भी आपको अठानवे हज़ार लाख रुपए में मिलता है, तो उस पर इन्वेस्ट कर लें। थोड़ी सी चीज़ें इंप्रूव्ड हैं तो वो कर लें, कि मतलब इंप्रूव्ड यही है कि स्क्रीन को नॉच में छोटी नॉच कर दी है, तो लेटेस्ट मॉडल ले लें, कल को रीसेल अच्छी हो जाएगी, वरना वी ट्वेंटी थ्री आज मार्केट में सत्तर एक हज़ार रुपये का यूज़ होगा बिक रहा है, तो नुकसान आपको ज़्यादा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन असद हुसैन पूछते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, पिक्सल फोर एक्सएल क्या सतासठ हज़ार रुपये में पीटीए ऑफिशियल अप्रूव लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? I don't think so. मतलब ये ऐसा सत्तर हज़ार रुपया प्राइस सेगमेंट है जहाँ पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के डिस्प्लेज मिल रहे होते हैं, एमुलेट बेटर मिल रहा होता है, बैटरीज पैंतालीस सौ पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल रही होती हैं। पिक्सल फोर एक्सएल बस वो पैंतालीस हज़ार साठ पचास हज़ार से नीचे नीचे, चाहे वो पैच हो चाहे वो नॉन पी टी हो, I think वहीं स्टैंड करता है, उससे ऊपर स्टैंड नहीं करता। बस सिर्फ ऑफिशियल पीटीए अप्रूव के लिए आपको सत्रह हज़ार रुपया, या समझें कि अगर चौंसठ जी बी है तो आपको बीस हज़ार से बाईस हज़ार रुपया ज़्यादा भरना पड़ रहा है, और थोड़ा सा मतलब हज़म नहीं होता। <laughs> तो समझ लीजिएगा कि इस रेंज के अंदर आपको one plus eight T better experience, four XL का no doubt telephoto lens camera बहुत बेटर है, लेकिन सिर्फ कैमरा के लिए लेना है तो फिर तो आपका पैच फ़ोन भी चल जाएगा या नॉन पीटीए फ़ोन भी चल जाएगा। तो ऑफिशियल पीटीए अप्रूव के साथ इस पैसों में आपको लोकल फ़ोन भी मिल जाते हैं, तो I think उन पर इन्वेस्ट कर लेना चाहिए as compare to Pixel four XL. बस ये मेरा एक ओपिनियन है, बाकी आप अपनी यूटिलिटी ज़रूर देख सकते हैं। अपना अगला क्वेश्चन है और I think ये लास्ट क्वेश्चन होगा। अस्सलाम वालेकुम अली भाई। वालेकुम अस्सलाम। मेडी सा, एम साडी सादी पूछते हैं, infinix hot 20 या हॉट ट्वेंटी एस कब तक पाकिस्तान में लॉन्च होंगे?
Infinix Hot 20 आई तो आ गया, Hot 20 फरवरी स्टार्ट में कहीं पर लॉन्च होता हुआ नज़र आता है, अभी मुझे जो नज़र आता है वो यही है। आ, लेकिन जो Hot 20 S है वो अभी पाकिस्तान में कंफर्मेशन नहीं है, और Hot 20 he I think जो है वो आएगा पाकिस्तानी मार्केट में। तो ये थे क्वेश्चन जो कि आप लोगों ने पूछे थे, और फेसबुक से हम लोग क्वेश्चन लेंगे next time. Please do follow us on Facebook page, Mastech नाम लिखेंगे तो आपको सभी सोशल मीडिया हैंडल पे हमारा एक ही नाम है जो कि एतमाद का है, <laughs> वो आप कर सकते हैं, वही आपको मिलेगा। कहीं भी फॉलो करना चाहें तो फॉलो कर सकते हैं। आ, एक दो चीज़ें और आने वाली हैं, बट वहाँ भी mastech फैमिली की उसी तरीके से सपोर्ट चाहिए होगी जिस तरीके से यहाँ पर आप सपोर्ट कर रहे हैं। और याद रखिएगा, कभी पूरी लाइफ में जो यूट्यूब की पाँच साल की लाइफ है हमारी, हमने कभी ये नहीं कहा कि हम बहुत बड़े तोप हैं, हमने हमेशा से कहा है कि ऑडियंस ही हमारी पावर है। तो ये ऑडियंस जो है ना, ये हमेशा हमारी पावर ही रहेगी इंशाअल्लाह ताला। और ऐसे ही आप लोगों ने हमें as a big brother, as a elder brother, younger brother, जो भी समझना है समझ लें, सिर्फ वो नहीं समझना जो मेरी बेगम समझती है, वो सिर्फ मेरी बेगम ही समझ सकती है। तो बाकी सब मेरी बहनें हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बेटियाँ हैं, भतीजी हैं, तो सबके लिए दुआएं हैं और दोस्तों के लिए सबके लिए दुआएं हैं कि अल्लाह पाक रिज़्क़ हलाल में बरकत अता करे और ऐसे ही आप लोगों का हमारा आपस में प्यार बना रहे। Thank you so much for support. So आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे नहीं इजाज़त, मैं हूँ अली अब्बास mastech से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।